आलसी तोते एक घनी जंगल में एक पीपल के पेड़ पर एक तोतों का जुन रहता था शिकारी कभी उन्हें पकड़ता तो कभी उनके बच्चे ले जाता इसलिए एक दिन उन्होंने दूसरी जगे जाने का फैसला किया उन्होंने दूर एक ताड का पेड़ खोज लिया ये पेड़ बहुत उचा होने के कारण शिकारी का उस पर चड़ना मुश्किल था जुन के मुख्या ने सभी तोतों को घोसले बनाने का काम शुरू करने के लिए कहा सभी तोते नई जगे को देखकर बहुत खुश हुए और खुशी के मारे चहकने लगे लेकिन मुख्या सावधान था और अब भी उस नई जगे की जाच कर रहा था अचारक उसने उस पेड़ के पास एक छोटी लता को देखा उसने सभी तोतों को नीचे बुलाया सारे तोते गोसलों में आराम कर रहे थे वो अपने गोसलों से ही नीचे उगी उस लता को देखने लगे और कहने लगे मुख्या जी आप यूँ ही चुनता कर रहे हो ये चोटी सी लता हमारा क्या बिगड़ेगी मुख्या उनको उस लता को निकालने की आवश्यक्ता समझाने लगा आज ये लता नाजुक है उसे निकालना आसान है लेकिन वो हमेशा इतनी ही नहीं रहेगी कुछ दिन बाद वो बड़ी साक्त रस्ती की तरह बन जाएगी इसे अभी निकालना होगा आगे जाकर ये शिकारियों का पेड़ पर चड़ने का साधन बन जाएगी वो असानी से घोस्नों तक पहुचेंगे और अनर्थ हो जाएगा सारे तोते आराम से घोस्लों में बैठे थे वो अपने मनोरंजन में रुकावट नहीं चाहते थे मुख्या की बाद वो रोज अगले दिन पर टालते रहे टालते टालते तोतों ने उस लता को बढ़ने दिया कुछ दिनों बाद लता बढ़कर मजबूत बन गई एक दिन जैसा मुख्या ने कहा वैसा ही हुआ एक शिकारी वहाँ आया उसने उस मजबूत लता को देखा उस लता की सहायता से वो बहुत आसानी से पेड़ पर चड़ गया पूरे जुन की आँखों के सामने वो उनके गोंसलों से सारे बच्चों को निकाल कर ले गया सारे तोते सिर्फ देखते रह गये और कुछ नहीं कर पाए इस घटना के बाद सारे तोते वो पेड़ छोड़ कर चले गये अपने मुख्या की बात न मानने पर वो बहुत पच्चताने लगे पर अब बहुत देर हो चुकी थी